जय गुरुदेव। दोस्तों, मैं प्रगति शर्मा झारखंड के जमशेदपुर से। मेरी माँ का नाम सुनैना देवी है और पिता का नाम श्री श्याम शर्मा। हम पांच बहनों पर इकलौता भाई है मिथुन शर्मा। हम सभी माँ गायत्री की साधना पूरी श्रद्धा भाव से करते हैं। यह घटना 6 नवंबर 2024 की है, जब मैं छठ पर्व के लिए ससुराल से मायके आई हुई थी। छठ पर्व का दूसरा दिन था। हम सभी खरना पूजा की तैयारी कर रहे थे। तभी मेरी छोटी बहन के पास मेरे पिताजी का कॉल आता है। वो बाइक के पेपर्स के बारे में पूछ रहे थे। उनकी आवाज़ कुछ रोने जैसी थी। हम सब डर गए थे, पर पिताजी ने कुछ नहीं बताया। वहीं कुछ देर बाद मेरी बड़ी दीदी आती है और भाभी को देखकर रोने लगती है। उन्हें ऐसे रोता देख हम सब रो डर जाते हैं और सारा काम छोड़कर उनके पास आ जाते हैं। तभी दीदी रोते हुए बताती है कि भैया का एक्सीडेंट हो गया है, नया बाइक पूरी तरह टूट चुका है। इतना सुनते ही हम सभी रोने लगते हैं कि बाइक की ये हालत है तो भैया कैसे होंगे। पर दीदी कहती है कि भैया ठीक है, उसे कुछ नहीं हुआ है। जब माँ को इस बात का पता चलता है तो वो रोते हुए माँ गायत्री और छठ माता से प्रार्थना करने लगती है। हम सबने एक एक करके भैया से फ़ोन पर बात की। रात के करीब आठ बजे भैया घर आ जाते हैं। हम सभी देखते हैं कि उनके दाहिने हाथ में, माथे और पीठ पर चोट लगी है, पर कहीं कोई खरोच के निशान नहीं है। डॉक्टर ने भी सब कुछ नॉर्मल ही बताया था। उन्हें देखकर उनके दोस्त और हम सब बस यही कहते हैं कि ये मेरी माँ के जप का फल है, जो भैया सही सलामत है, वरना जिस तरह का एक्सीडेंट हुआ था, ऐसे में किसी का बच पाना बहुत मुश्किल था। माँ गायत्री की उपासना करने वाले और गुरुदेव को अपना सब कुछ मानने वाले लोगों के जीवन में ऐसी घटनाएं होती रहती हैं। पूज्य गुरुदेव अपने बच्चों को बड़े से बड़े संकटों से बचाते हैं, उनकी रक्षा करते हैं। दोस्तों, अब तक तो मैं आपको अद्भुत आश्चर्यजनक किंतु सत्य की पुस्तक से सारी घटनाएं बताती थी, पर आज जिस घटना का जिक्र मैंने किया है ये मेरे घर की ही है। हमारे जीवन में ऐसी कई आश्चर्यजनक घटनाएं हुई हैं जो गुरुदेव और माँ गायत्री के प्रति हमारी श्रद्धा को और मजबूत बनाती हैं।
गायत्री मंत्र का जप करने वाले और पूज्य गुरुदेव को मानने वाले के साथ कभी कोई अनहोनी नहीं होती। दोस्तों, इस तरह की घटनाओं को एक वीडियो के माध्यम से आप तक मैं बस इसलिए पहुंचाती हूँ क्योंकि समाज में कई तरह की भ्रांतियाँ फैली हैं कि गायत्री मंत्र महिलाओं को नहीं करना चाहिए, या कई लोगों को ये लगता है कि गायत्री परिवार में अद्भुत आश्चर्यजनक किंतु सत्य की पुस्तक में जो घटनाएं लिखी गई हैं वो गलत है। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि इस तरह की घटनाएं सच में होती हैं। गायत्री परिवार के जो भी साधक हैं उनके जीवन में इस तरह की घटनाएं होती हैं, आम लोगों के साथ भी होती हैं, चाहे वो भगवान शिव के भक्त हों या भगवान विष्णु के भक्त हों। चमत्कार हर किसी के साथ होता है। और गायत्री मंत्र में सचमुच में बहुत बड़ी शक्ति है, बहुत पावरफुल है गायत्री मंत्र। अगर कोई इसका नियमित जप करे तो वो कुछ भी पा सकता है जो वो चाहता है। इसीलिए गायत्री मंत्र का जप हर किसी को करना चाहिए, नियमित रूप से करना चाहिए। जय गुरुदेव।